हेलो हेलो दोस्तों, आज हम लोग आधुनिक भारत के 50 जीके का अध्ययन करेंगे, जिसका पहला नंबर का क्वेश्चन है, भारत में आंग्ल फ्रेंच शत्रुता में निम्नलिखित में से कौन सी लड़ाई निर्णायक सिद्ध हुई? इसका आंसर है वेंडिवास। दूसरा क्वेश्चन को देखते हैं, यानी नेक्स्ट क्वेश्चन, करो या मरो का प्रसिद्ध नारा किसने दिया? आंसर है इसका महात्मा गांधी। देखते हैं आंसर, महात्मा गांधी। तीसरा क्वेश्चन, अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? आंसर है सूरत में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस वर्ष में 26 जनवरी का दिन स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया था? इसका आंसर है 1930। पांचवा क्वेश्चन देखते हैं, बंगाल में राजस्व का इस्तेमारी बंदोबस्त अर्थात अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था? इसका आंसर होगा लॉर्ड कॉर्नवालिस। देखते हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस। छठा क्वेश्चन देखते हैं, यह किसने कहा था इस समय मध्यरात्रि होते ही जब संसार सो रहा है, भारत जीवन तथा स्वतंत्रता के लिए जाग उठा है? ये नारा दिया था जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू है आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सातवां क्वेश्चन, भारत में अंग्रेजी का पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था? भारत में अंग्रेजी का पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था? इसका आंसर है J A Hickes. J A Hickes. Next question अर्थात आठवां क्वेश्चन देखते हैं, किस गवर्नर जनरल के काल में पंजाब को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया गया था? क्वेश्चन है, किस गवर्नर जनरल के काल में पंजाब को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया गया था? आंसर इसका है Lord Dalhousie. Lord Dalhousie. Next question देखते हैं, निम्नलिखित में से किसको डेजर्ट फोकस कहा जाता है? डेजर्ट फोकस किसे कहा जाता है? आंसर है जनरल रोमेल को। जनरल रोमेल को। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित संधियों को कालक्रमानुसार रखिए, मतलब कि समय के आधार पर रखा जाए, कब कौन हुआ। तो इसका आंसर देखते हैं। तो सबसे पहले चार यानी कि सालबाई की संधि हुआ, उसके बाद श्रीरंगपट्टम की संधि हुई, उसके बाद बसीन की संधि हुई और अंतिम में अमृतसर की संधि हुई। इस तरह से इस क्वेश्चन के बाद वाले क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थात ग्यारहवां क्वेश्चन, मदुरई तक सफलतापूर्वक बढ़ने वाला दिल्ली का जनरल कौन था? तो इसका आंसर है मलिक काफूर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत सरकार अधिनियम 1919 को एक और नाम से भी जाना जाता है, वह नाम क्या है? तो आंसर है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जनक किसे कहा जाता है? इसका आंसर है A O Hume. Next question देखते हैं, सन 1916 ईस्वी में कलकत्ता में होम रूल लीग की स्थापना किसने की थी? सन 1916 ईस्वी में कलकत्ता में होम रूल लीग की स्थापना किसने की थी? इसका आंसर है एनी बेसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सविनय अवज्ञा और करों का भुगतान न करने के लिए महात्मा गांधी को प्रेरणा किससे मिली थी? तो इसका आंसर है Henry David Thoreau. Henry David Thoreau. Next question देखते हैं, गांधी जी से दक्षिण अफ्रीका में मिलने के लिए निम्नलिखित में से कौन गया था? गांधी जी से दक्षिण अफ्रीका में मिलने के लिए निम्नलिखित में से कौन गया था? इसका आंसर है गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत की संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था? इसका आंसर होगा sir B N Rao. Sir B N Rao. Next question, स्वतंत्र भारत की लोकसभा का पहला अध्यक्ष कौन था? इसका आंसर होगा G B Mavalankar. G B Mavalankar. Next question देखते हैं, नमक सत्याग्रह किस वर्ष में हुआ था? इसका आंसर है 1930। नेक्स्ट क्वेश्चन, कलकत्ता विश्वविद्यालय किस शैक्षिक रिपोर्ट के माध्यम से अस्तित्व में आया था? आंसर है वुड का dispatch. Next question, cabinet mission Bharat में किस वर्ष आया था? इसका आंसर है 1946। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी?
इसका आंसर है 1906 ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला वायसराय था, मतलब पहला वायसराय कौन था? इसका आंसर है लॉर्ड कैनिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में राजस्व एकत्र करने के अस्थायी बंदोबस्त की प्रणाली शुरू की गई थी। इसका आंसर है लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा। लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? इसका आंसर है Shrimati Annie Besant. Next question है, फरवरी 1928 में भारत आने वाले साइमन कमीशन का बहिष्कार किया गया, क्यों? इसका आंसर है उसके सभी सदस्य अंग्रेज थे, अर्थात भारत के कोई सदस्य नहीं थे, इसीलिए भारतीय लोग बहिष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विभाजन परिषद का अध्यक्ष कौन था? आंसर है लॉर्ड माउंटबेटन। नेक्स्ट क्वेश्चन अर्थात अट्ठाईसवां क्वेश्चन, गांधी को सविनय अवज्ञा की प्रेरणा किसकी रचनाओं से मिली थी? आंसर हेनरी डेविड थोरू Thoreau Thoreau. Next question, Pakistan का विचार सबसे पहले किसके मन में आया था? तो इसका आंसर है मोहम्मद इकबाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक भारत में स्थानीय स्वशासन का अगुवा सामान्यतया किसे माना जाता है? आंसर है रिपन। नेक्स्ट क्वेश्चन, बारदोली सत्याग्रह के बाद वल्लभ भाई पटेल को सरदार की पदवी दी गई थी, अर्थात कौन दिया था? तो आंसर है महात्मा गांधी द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, सती प्रथा का उन्मूलन किया था कौन? आंसर है विलियम बेंटिक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मोहनंद मोहनदास करमचंद गांधी को महात्मा किसने कहा था? आंसर है Rabindranath Tagore. Next question, Mohammedan Anglo Oriental College बाद में बन गया, क्या बन गया था? आंसर है अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज को अपना लक्ष्य घोषित किया था? इसका आंसर है लाहौर उन्नीस सौ उनतीस अधिवेशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाइसराय द्वारा नियुक्त किए गए हंटर कमीशन ने निम्नलिखित में से किसके विषय में तहकीकात की थी? इसका आंसर है जालियांवाला बाग त्रासदी यानी हत्याकांड। तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को यह घटना घटित हुई थी, जिसमें सरकारी रिपोर्ट के अनुसार लगभग एक हज़ार आदमी, एक हज़ार व्यक्तियों की जान गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है अर्थात सत्ताईस सैंतीसवां क्वेश्चन, वह स्थान कौन सा है जहां से आचार्य विनोबा भावे ने 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू किया था? इसका आंसर है महाराष्ट्र में पवनार। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वदेशी आंदोलन शुरू किया गया था तो बंगाल विभाजन के विरोध के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वह प्रथम भारतीय व्यक्ति कौन था जिसे ब्रिटिश संसद के लिए चुना गया था? तो आंसर है दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से किसके द्वारा बंगाल में इस्तमरारी बंदोबस्त अर्थात परमानेंट सेटलमेंट लागू किया गया था? आंसर है लॉर्ड कॉर्नवालिस। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से ब्रिटिश का वह गवर्नर जनरल कौन है जिसने भारत में डाक शुरू किए थे अर्थात डाक व्यवस्था शुरू किए थे? आंसर है लॉर्ड डलहौजी। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टिकोण से। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी ईस्वी सन में कलकत्ता और आगरा के बीच प्रथम टेलीग्राफ लाइन खोली गई थी? इसका आंसर है अठारह सौ तिरपन। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में किस यूरोपीय कॉलोनाइजर ने भारत के पूर्वी तट पर कोई बस्ती नहीं बनाई? इसका आंसर है डेनिश। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में पहली बार तिरंगा फहराया गया था? इसका आंसर है लाहौर कांग्रेस उन्नीस सौ उनतीस अधिवेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में वह अधिनियम कौन सा है जिसके द्वारा सभी सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों और कॉलेजों के लिए अंग्रेजी को सॉरी अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया गया था? तो आंसर है मैकालेज मिनट 1835। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, अर्थात छियालीसवां क्वेश्चन, अपने प्रारंभिक राजनीतिक जीवन में एम ए जिन्ना कौन थे? तो आंसर है हिंदू मुस्लिम एकता के प्रस्तावक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वे कौन है जिन्होंने सत्रहवीं शताब्दी के दौरान भारत के पश्चिमी तटीय व्यापार के अधिकांश भाग पर नियंत्रण कर रखा था? तो इसका आंसर है पुर्तगाली। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित व्यक्तियों का उनके उपनामों के साथ मिलान कीजिए। तो जयप्रकाश नारायण, जयप्रकाश नारायण को क्या कहा जाता है? लोकनायक। तो ऐसे देख लेते हैं, ए का तीन यानी लोकनायक सही है। सी एफ एंड्रूज, बी को यानी दीनबंधु यानी कि सी एफ एंड्रूज यानी इसको दीनबंधु कहा जाता है। सी का दो है दादा भाई नौरोजी, इसको कहा जाता है grand old man of India. बचा कौन? तो लाला लाजपत राय, इसको कहा जाता है राजा जी, नहीं सॉरी पंजाब केसरी। नेक्स्ट क्वेश्चन अर्थात उनचासवां क्वेश्चन, नीचे विद्रोह के प्रमुख नेताओं के नाम और उनके गतिविधि क्षेत्र दिए गए हैं, इनमें से गलत जोड़ा ज्ञात कीजिए। रानी लक्ष्मीबाई इंदौर, ये गलत जोड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, मुस्लिम लीग ने अलग मुस्लिम राज्य का समर्थन किया था किस समय में? तो 1940 के लाहौर अधिवेशन में। ये लास्ट क्वेश्चन था। ऐसे ही हम लोग सभी दिन 50 जीके को अच्छे से समझ पाएंगे और अध्ययन कर पाएंगे। यदि आप लोगों को ये क्लास अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।